Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। तो आज की इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगी Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील Nazia khan जी, जो कि अपने दमदार और बेबाक अंदाज के लिए जानी जाती हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
पूछना चाहूंगा क्योंकि ये जो एक करेक्टर है लॉरेंस बिश्नोई, जो सिद्धू मूसेवाला, तभी मुझे पता चला, नाम का पता चला जी कोई लॉरेंस बिश्नोई है, उनका गैंग है जो कि प्रॉपर ये थ्रेट करता है, मतलब ये बाकायदा तौर पे कभी सलमान खान, कभी किसी को, कभी किसी को। उसके ऊपर थोड़ा सा क्लियर करिएगा कि वो कैसी पर्सनैलिटी, उन, उस पर्सनैलिटी के हवाले से आपकी क्या ओपिनियन है, लॉरेंस बिश्नोई के हवाले से क्या ओपिनियन है, और क्या कहीं ना कहीं जैसे मीडिया पे मैं देख रहा था, इवन आपकी मीडिया पे भी कुछ लोगों ने देखा, बात कर रहे थे, हमारे इधर भी यही कहा जा रहा है कि भाई वहां पे बाकायदा तौर पे गैंग बना रखी है India की सरकार ने, जो बैठते जेल में हैं लेकिन वो पूरे India में जहां पे भी कहीं पे उन्हें कुछ करना हो वो करते हैं, यानी लॉरेंस बिश्नोई का नाम आ रहा है। क्या इसके ऊपर आप अपनी ओपिनियन देना चाहेंगे?
शोएब, हमारे Bharat में फलस्तीन जिंदाबाद लोकतंत्र के मंदिर पार्लियामेंट में ओवैसी ओवैसी नारा देते हैं।
कहते हैं। हम्म।
हमारे Bharat में अफजल गुरु के नाम पर अब्दुल्ला परिवार आज भी आंसू बहाता है। हमारे Bharat में कांग्रेस यासीन मलिक को आज भी जेल से छुड़वाना चाहता है। हमारे Bharat में आईएसआईएस के समर्थक आज भी हैं। हमारे Bharat में हस, हसन नसरुल्लाह के समर्थन निकले ही थे, अभी कुछ दिन पहले निकले थे उसकी मौत पर।
जी जी।
हमारे Bharat में अलकायदा की आ, मेंबर मुस्कान रह रही थी, बस रही थी, खा रही थी, पी रही थी। हमारे आ, आ, Bharat में आ, अगर ईरान के आतंकी मारे जाते हैं तो यहाँ छाती पीटी जाती है, अगर pakistan के आतंकी मारे जाते हैं तो Bharat में छाती पीटी जाती है। उसामा बिन लादेन को अमेरिका मार डालता है तो हमारे जम्मू एंड कश्मीर में उसके जनाजे की नमाज होती है। 93 बॉम्ब ब्लास्ट में याकूब मेमन ने इतना कुछ कर दिया और उसके जनाजे की नमाज में सैलाब की तरह मुसलमान गए थे। तो उसी तरीके से लॉरेंस बिश्नोई के भी कुछ समर्थक होंगे यहाँ पर, बिल्कुल होंगे। लेकिन लॉ एंड ऑर्डर, हमारे जो Bharat में, Bharat में अब जो लॉ एंड ऑर्डर है वो बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। लॉरेंस बिश्नोई का एक ही सिर्फ स्टेटमेंट है कि Salman Khan ने जिस एनिमल को वो भगवान की तरह पूजते हैं, जैसे हिंदूज वो गौ माता को वो गौ माता बोलते हैं और मुसलमान बड़े मजे में एकदम पर्दा की तरह झरने की तरह लगा करके उस जानबूझ करके वो बीफ जो है बेचते हैं और खाने की कोशिश करते हैं और कुर्बानी में भी गाय का गला काट करके फेसबुक पर पोस्ट करते हैं।
जी मैं समझ गया हूँ।
तो उसी तरीके से Salman Khan ने लॉरेंस बिश्नोई जिस एनिमल को भगवान मानता था उसको पका करके खा लिया और कभी भी माफी भी नहीं मांगा, कभी माफी भी नहीं मांगा।
इवन जब ये बात लॉरेंस बिश्नोई की तरफ से ये स्टेटमेंट सलमान खान के लिए गया था, तो सलमान खान ने उसको और भी रिवेंज और एक पर्सनल वेंडेटा के तौर पर सलमान खान उतरा था। अब सलमान खान का ये प्रॉब्लम है लॉरेंस बिश्नोई के साथ, वो सलमान खान समझे और लॉरेंस बिश्नोई समझे। इसमें हमारे Bharat का में जो संविधान के हिसाब से जो कानूनी कार्रवाई होती है वो हो रही है। क्या दो लोग नहीं अरेस्ट हुए? जो दो जो दो लॉरेंस बिश्नोई के टीम के लोग माने जा रहे हैं वो तो अरेस्ट हो चुके, वो तो कानून की हिरासत में है। भैया ये मुसलमान मोहम्मद जिशान ही फरार है, अभी तक पुलिस के हाथ में नहीं आया है।
हम्म।
अभी तक मोहम्मद जिशान को पकड़ा पकड़ नहीं पाई है पुलिस, पता नहीं कहाँ भाग गया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर सलमान खान बिग बॉस में जा करके मुनव्वर फारूकी जैसे लोगों को वो स्टार बनाने की कोशिश कर सकता है, सलमान खान जो सना खान से बहुत नजदीक नजदीकी रिश्ता है सलमान खान का, वो सना खान जो जिसका आपके pakistan के मौलाना तारिक जमील से जिसका बहुत अच्छा रिश्ता है, इवन उसने अपने बेटे का नाम जूनियर तारिक जमील रख डाला है। सना खान जो एक आतंकी संगठन से युक्त है, तो ऐसे ऐसे लोगों को सलमान खान स्टार बनाता है। तो जाहिर सी बात है कि हम जैसे जो भगत सिंह के समर्थक हैं, जो सरदार पटेल जी के समर्थक हैं, जो वीर सावरकर के समर्थक हैं, वो मैंने हमेशा सलमान खान का खुल करके विरोध किया है, हमेशा खुल करके विरोध किया है, क्योंकि मुनव्वर फारूकी को जब उसने स्टार बनाने की कोशिश की थी तो मुझे बहुत बुरा लगा था। और जहां जहां पर जिस जिस प्लेटफॉर्म पे मुझे मुझे सहूलत मिली थी, मैंने सलमान खान का खुल करके अपफ्रंट होकर के वोकल होकर के मैंने विरोध किया था, क्योंकि मुनव्वर फारूकी ने भगवान राम और सीता मैया को बहुत डिफेम किया था। उसने हमारे Bharat के आदरणीय प्रधानमंत्री को डिफेम किया है, मुनव्वर फारूकी ने हमारे आदरणीय गृह मंत्री को डिफेम किया है, मुनव्वर फारूकी ने हमारे आदरणीय डिफेंस मिनिस्टर को डिफेम किया है। कौन होता है वो? और जब वो उसने ये कर दिया, वो उसके ऊपर कार्रवाई हुई है, तो उसके बाद फिर सलमान खान ने उसको स्टार बनाने की कोशिश में वो जुट गया। और भी कंटेस्टेंट थे जो अच्छे थे, बेहतरीन थे, वो जीत सकते थे, पर इंटेंशनली सलमान खान ने मुनव्वर फारूकी को जितवाया जितवाया।
लेकिन आई थिंक आई थिंक जहां तक मैं बिग बॉस को जानता हूँ, मतलब जो शो है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, वो तो वोटिंग वगैरह नहीं होती कि लाइक आप वोट करेंगी वो वोट कर, मतलब इंडियन वोटिंग करेंगे तो उसके बाद जो जिसको ज्यादा वोट, मुझे तो ये लग, पता है।
सब फेक, सब फेक है, सब एवरी नहीं नहीं शोएब जी, एवरीथिंग इज स्क्रिप्टेड। क्योंकि जो लोग वाकई में जीतने वाले कंटेस्टेंट होते हैं, जब वो हार करके बाहर निकलते हैं, और सलमान खान किसी ना किसी मुसलमान को ज्यादा लाइमलाइट में रखता है, किसी ना किसी आतंकी मुसलमान को सबसे ज्यादा स्टार बनाने की कोशिश करता है, उसका सबसे ज्यादा तारीफ करता है, उसको सबसे ज्यादा टीआरपी देता है, तो उस वक्त जब वो लोग एविक्शन होकर के बाहर निकलते हैं, जब वो लोग एविक्टेड होकर के बाहर निकलते हैं, तो वो आकर के बोल देते हैं कि भाई ये तो सारी चीजें स्क्रिप्टेड है, सारी चीजें स्क्रिप्टेड है। और बिग बॉस जैसा एक आ, मतलब आ, बेहुदा जो शो चलता है उसको Bharat में Bharat में 80 परसेंट लोग नहीं देखते हैं, 80 परसेंट लोग नहीं देखते हैं।
फॉर्मेट pakistan में बहरहाल बहुत ज्यादा देखा जाता है, जो कि मैं जो चीज मैं जानता हूँ, और इवन बिग बॉस की कॉपी भी pakistan में मौजूद है।
ऑब्वियसली
खैर ये तो एक वो इंटरटेनमेंट के हवाले से एक जो चीजें हैं, मामलात हैं, लेकिन एक चीज नाजिया जी मैं देखें जहां पे बात है वहां पे मैं भी क्वेश्चन करना चाहूंगा। अगर आपने बोला कि मुनव्वर फारूकी जो कि कॉमेडियन है, स्टैंड अप कॉमेडियन है मेरे ख्याल से, मैं उन्हें जानता हूँ, देखता हूँ, देखा भी है मैंने उन्हें, तो उससे पहले एलविश यादव जो कि अ, मैंने मेरे ख्याल से जहां तक मैं जानता हूँ वो काफी ज्यादा हिंदुत्व को प्रमोट करते हैं, काफी ज्यादा फॉलोअर हैं, तो वो भी तो जीते हैं। तो अगर ये कहा जाए कि भाई मुसलमानों को जिताया जा रहा है या ये चीज, आपको आप इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे?
एलविश यादव अगर जीते हैं तो वो अपनी क्रेडिबिलिटी से जीते हैं। मुनव्वर फारूकी जो जीता है वो सलमान खान की दया दृष्टि पर जीता है, सलमान खान के ऑब्लिगेशन पर जीता है, क्योंकि जिस सेशन में, जिस सीजन में मुनव्वर फारूकी गया था, उस सीजन में बहुत सारे ऐसे कंटेस्टेंट थे, बहुत बड़े बड़े स्टार थे जो जीत सकते थे, और मुनव्वर फारूकी को हेट करने वाले इस Bharat में सबसे बड़ी मेजोरिटी थी।
ठीक है।
और अगर वोट पर वाकई में जीत और हार होती है बिग बॉस में, तो अगर किसी देश का 80 परसेंट लोग मुनव्वर फारूकी को वोट कर ही नहीं रहा है, तो 20 परसेंट वोट पा करके मुसलमानों का मुनव्वर फारूकी जीता कैसे? अब आती है एलविश यादव की, तो एलविश यादव आपने खुद ही कहा कि वो हिंदुत्व को बहुत प्रमोट करते हैं, तो जाहिर सी बात है।
ठीक है। जी मैंने कुछ वीडियोस देखे, इवन मेरी उनके टीम मेंबर से बात भी हुई थी और इस तरीके से मतलब हमारा एक वो था अ, तो मुझे जहां तक मैंने फिर उनका प्रोग्राम वगैरह सारे देखे, मुझे आइडिया हुआ कि भाई वो काफी ज्यादा हर वीडियो में, हर अपने ब्लॉग में इस चीज का अ, जिक्र करते हैं।
हाँ, तो जाहिर सी बात है ना कि इस देश का 80 परसेंट एलविश यादव को वोट किया, इसलिए वो जीता, वो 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 वोटिंग से जीता। लेकिन मुनव्वर फारूकी को तो सलमान खान ने जबरदस्ती जितवाया, जबरदस्ती इंटरनेशनली।
ठीक है।
और pakistan में सलमान खान को क्यों नहीं देखा जाएगा? बिल्कुल देखा जाएगा। वो वो तो pakistan के लिए दिल में एक मोहब्बत रहती है। आपने अभी कहा कि एंटरटेनमेंट की बात है, मैं आपको बहुत अच्छे से बता देना चाहती हूँ कि एंटरटेनमेंट के द्वारा, बड़े पर्दे के द्वारा, टीवी सीरीज के द्वारा या बहुत सारे सीरियल्स के द्वारा हम अपने माहौल में और हम अपने एनवायरनमेंट में अच्छी चीजें भी स्प्रेड कर सकते हैं और बुरी चीजें भी स्प्रेड कर सकते हैं।
ऐसा ही है।
ठीक है, कुछ लोग सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं किसी को डिफेम करने के लिए, किसी को गाली देने के लिए। मैं और आप सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं अवेयरनेस स्प्रेड करने के लिए और एडुकेशन को स्प्रेड करने के लिए, जियोपॉलिटिक्स की बातों को स्प्रेड करने के लिए। तो सलमान खान वो व्यक्ति है जो बिग बॉस को वो होस्ट ही करता है आतंकियों को प्रोवोक करने के लिए और उनको इस देश में टीआरपी दे करके स्टार बनाने के लिए।
ठीक है, अच्छा इसके ऊपर जो देखने वाले हैं डेफिनेटली आज ये टॉपिक पहली दफा शायद हम इस तरीके से डिस्कशन कर रहे हैं, बात बाबा सिद्दीकी से स्टार्ट हुई, लेकिन ये जो आज हमने डिस्कशन की एलविश यादव, मुनव्वर फारूकी, सलमान खान, हमारा कभी ये टॉपिक नहीं रहा डिस्कशन का, लेकिन आप लोग जो लोग देख रहे हैं नाजिया जी ने जो भी बातें की हैं, आप उस हवाले से क्या अपनी ओपिनियन रखते हैं, जो भी ये इंटरटेनमेंट या बिग बॉस या जो भी ये प्रोग्राम है इस हवाले से क्या ओपिनियन रखते हैं, आपने कमेंट कमेंट बॉक्स में काइंडली जरूर बताइएगा ताकि मेरी इंफॉर्मेशन में, मेरे नॉलेज में इजाफा हो या मेरी करेक्शन।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Sohaib Chaudhary और नाज़िया इलाही खान जी का पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें आपने देखा कि सलमान खान पे बहुत ही जबरदस्त तरीके से भड़क गई नाज़िया इलाही खान और उन्होंने ये इल्जाम लगाया कि सलमान खान मुनव्वर फारूकी जैसे दो कौड़ी के कॉमेडियन को प्रमोट करता है। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट दमदार और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.